नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु आपका स्वागत करता हूं Stet aspirant Deepanshu Dixit में। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि आज मैं बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड कुछ पॉइंट पे बात करने वाला हूं। वो पॉइंट कौन-कौन से हैं, आइए देखते हैं। जैसे कि पहला पॉइंट है कि रिजल्ट कब आएगा, दूसरा है माध्यमिक, उच्च माध्यमिक या फिर प्राथमिक शिक्षक भर्ती का किस्म का रिजल्ट पहले आएगा। तीसरा पॉइंट है कि जो बिहार शिक्षक भर्ती में बिहार सरकार ने जो SLP दायर की है उससे क्या-क्या इम्पैक्ट पड़ सकते हैं या आगे फ्यूचर में क्या हो सकता है, इससे रिलेटेड बात करेंगे इस वीडियो में। तीसरा पॉइंट है कि Stet का जो रिजल्ट है, जो बिहार में Stet हुआ है, इसका रिजल्ट कब आएगा। चौथा पॉइंट है OMR से रिलेटेड है, जिसमें कि कुछ लोगों के नंबर कम भी हुए हैं, बढ़े भी हैं, कुछ ऐसा सीन देखने को आ रहा है। और लास्ट पॉइंट है बीपीएससी की जो फाइनल आंसर की है, OMR तो आ गई है लेकिन फाइनल आंसर की से रिलेटेड कुछ बात है। एक और चीज निकल के आई है कि बिहार शिक्षा विभाग की और बीपीएससी आयोग की बैठक होने वाली है, इसमें क्या आउटकम आ सकते हैं, इस पॉइंट पे बात करेंगे। चलिए आइए वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। तो पहला पॉइंट है बिहार शिक्षक भर्ती की डेट, जो इसका मतलब रिजल्ट कब आएगा। बीपीएससी आयोग के जो चेयरमैन सर हैं अतुल सर, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि जो SLP दायर हुई है उस SLP से इसके रिजल्ट पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। जो इसका डेट है वो 10 अक्टूबर से लेकर 15 अक्टूबर के बीच में ही रहेगा। बिहार का रिजल्ट इसी बीच में आएगा, इस पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला है। और अगर मुझे जो लगता है पर्सनली कि अगर बिहार सरकार रिजल्ट निकालेगी तो कुछ इस तरह से निकाल सकती है कि जो डीएलएड और बीएड का मिक्स रिजल्ट निकाल ले, सुप्रीम कोर्ट से आदेश ले ले, रिजल्ट प्रक्रिया को नहीं रोकेंगे और इसमें बीएड को अगर बाहर करने का डिसीजन आएगा तो बाहर कर देंगे और बीएड को रखने का डिसीजन आएगा तो बीएड कर को हम रख लेंगे। ऐसा भी कुछ देखने को मिल सकता है, लेकिन फिलहाल तो बीएड बाहर है अभी। अगला पॉइंट है कि रिजल्ट किसका पहले आएगा। तो जैसा कि आपने सुना होगा कि उच्च माध्यमिक का या माध्यमिक का या प्राथमिक का रिजल्ट आएगा, साथ में ही आएगा, लगातार आएगा। तो पहले माध्यमिक का रिजल्ट आएगा, ये आएगा लगभग 10 या 11 तारीख में, फिर 12 या 13 तारीख के आसपास आएगा उच्च माध्यमिक का, उसके बाद आएगा आपका 15-16 के आसपास प्राथमिक का रिजल्ट, इसका रिजल्ट आएगा। एक पॉइंट ये भी था लोगों का कि SLP जो दायर हुई है इससे क्या इंपैक्ट पड़ सकता है। देखिए, जो सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है वो काफी मजबूत निर्णय है। इससे बीएड अंदर तो भविष्य में तो अंदर नहीं होगा भविष्य की भर्ती में, लेकिन जो बिहार सरकार ने कहा है कि हमारी भर्ती, हमारा नोटिफिकेशन इस डिसीजन के पहले का है, तो इसमें बीएड को मान्य किया जाए। लेकिन मुझे नहीं लगता ये तर्क ज़्यादा देर तक जब बहस होगी सुप्रीम कोर्ट में टिक पाएगा। ये तर्कविहीन बात हो जाएगी वहां पर, क्योंकि डीएलएड के पास काफी सॉलिड पॉइंट्स हैं जिनके आधार पर डीएलएड के वकील इस तर्क को खंडित कर देंगे। तो इस SLP से बीएड अंदर मुझे तो नहीं लगता हो कि होगा, बीएड बाहर ही रहेगा, बीएड अंदर नहीं होने वाला है, ये मुझे लगता है पर्सनली। बाकी क्या डिसीजन आता है ये कोर्ट ही बता सकता, सुप्रीम कोर्ट ही। अगला है कि बिहार में Stet का रिजल्ट है, जो कि आप सभी को लगभग सुनने में भी आ गया होगा, आपको न्यूज़ फेसबुक वगैरह पढ़ ही लिया होगा। ये रिजल्ट आपको 3 अक्टूबर को देखने को मिल जाएगा। शायद इसकी आंसर की भी आ गई, लेकिन इसका फाइनल रिजल्ट आपको 3 अक्टूबर को रिजल्ट मिल जाएगा। और एक और न्यूज़ इससे रिलेटेड ये है कि Stet का, का एक प्रक्रिया चालू होने वाली सीटेट के तर्ज पर कि ये साल में 2 बार किया जाएगा। अब Stet साल में 2 बार होगा जैसे कि सीटेट होता है, और शायद हो सकता है ये बार ये इसी बार से चालू हो जाए, क्योंकि सीटेट में काफ़ी लोग फेल हैं और बिहार में बीपीएससी 2.0 चालू होने वाली है, जिसमें अगली वैकेंसी आ रही है, इसमें सी, सी छः से आठ के लिए आपको सीटेट क्वालिफाई हो या Stet क्वालिफाई हो, इसलिए हो सकता है अब Stet एक बार फिर से देखने को मिल जाए, तो आप लोग Stet की तैयारी करते रहिए। एक और चीज, OMR आप लोग अब डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें एक पॉइंट ये आया कि लोगों के नंबर कम भी हो रहे हैं और लोगों के नंबर बढ़ भी रहे हैं। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है, जैसे कि मान लीजिए आपने पेपर दिया, आपको OMR का कोई प्रूफ तो मिला नहीं था, लेकिन आपने जो क्वेश्चन में टिक लगाए होंगे और या फिर अपने जो याद करके कि लगभग मैंने ये आंसर लगाया उस पर लगाया होगा, तो लोगों के 2-3 गोले इधर उधर हो गए कि उन्होंने टिक कुछ और लगाया और गोला कुछ और भरा है। इसके कारण लोगों के नंबर कम हो रहे हैं और बढ़ भी रहे हैं, दोनों चीजें हैं। किसी के एक दो नंबर कम हो, किसी के एक दो नंबर कम होते जा रहे हैं, किसी के एक दो नंबर बढ़ते जा रहे हैं, कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है। अब बीपीएससी फाइनल आंसर की, की बात करते हैं, तो बीपीएससी की फाइनल आंसर की आपको लगभग ये जो 1 से 10 तक डेट मिली है, 1 से 10 तक आप अपनी OMR देख सकते हैं। इसी के बीच में आपको बीपीएससी के आंसर की देखने को मिल सकती है। 99% है कि आपको 1 से 10 के बीच में ही आपको बीपीएससी की फाइनल आंसर की देखने को मिल जाए, जिससे कि आप अपने मार्क्स देख पाएंगे और आपको फाइनल पता चल जाए कि आपके मार्क्स कितने हैं। एक और चीज है कि बिहार शिक्षा विभाग और बीपीएससी आयोग की एक बैठक होने वाली, जो अभी पहले बैठक हुई थी के के पाठक सर की और बीपीएससी चेयरमैन अतुल सर की, उसी तरह से एक बार फिर से बैठक होने वाली है। इस बैठक में यह तय किया जाएगा कि बीएड को शामिल करके रिजल्ट निकाला जाए या बीएड को हटा के रिजल्ट निकाला जाए या बीएड को बिल्कुल ही हटा जाए, कुछ इस तर्ज पे फाइनल बात होने वाली है और ये रिजल्ट आपको 10 से 15 अक्टूबर के आसपास देखने को मिल जाएगा। कई लोगों का कमेंट था कि कट ऑफ के बारे में, तो कट ऑफ जो मेल की है वो 55 से 60 लोग कह रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि 60 प्लस जाएगी मेल की और फीमेल की रहेगी 50 के आस 55 के आसपास। ये मेरा है। अगर आपको पर्टिकुलर कट ऑफ पे वीडियो चाहिए हो तो आप कमेंट करके बताइएगा, ज़रूर इस पर हम वीडियो बनाएंगे। और अगर आपका कोई और डाउट है तो आप हमारे कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी करें। धन्यवाद।